वेलकम टुमाई चैनल सहरीजी लडमी दोस्तों आज हम पढ़ेंगे बिसाइट के बारे में बिसाइट और बिसाइट इसमें फर्क क्या है basically word a की है बोलने में भी एक है लिखने में भी एक है लेकिन सिर्फ s आगे लग जाने से meaning change हो जाता है यह s लगा दें तो यह besides बन जाता और इसका मतलब होता है इलावा सिवाई भी कहते हैं इसको और इलावा भी कहते हैं लेकिन यह first जो besides है जिसके साथ s नहीं है इसका मतलब है के साथ इसको इंग्विश में next to भी कहते हैं लेकिन दे बस इस standing the bus is standing beside the car बस गारी के साथ खड़ी है तो यहां besides का मतलब है साथ इसके साथ ठीक है हम यूँ भी कह सकते है दा बस इस standing next to the car तो यह देखें बस जो है गारी के साथ खड़ी है second sentence is this book is beside the table यह किताब मेस के साथ पड़ी हुई है या रखी हुई है जो भी सहीं यह बुक है this book is beside the table यह बुक मेस के साथ रखी हुई है तो beside का मतलब यहां पर आपको समझा गई third sentence में आपको एक और example बता देती हूँ the baby is walking beside the old man बच्चा बुड़े आथमी के साथ चल रहा है समझागी beside का मतलब तो यह तो हो गया दोस्तो हमारे पास beside ठीक beside का क्या मतलब है और कैसे sentence यूज होता है sentence में यह word यह तो आपको समझ आ गई होगी अब हम पढ़ते है besides जिसके साथ s का इजाफा किया जाता है besides जिसका मतलब भी change हो जाता है इसका मतलब होता है इलावा के इलावा यह सिवाए इसके इस तरह का लवज आता है अब यहां देखें यह बच्चा है ठीक इसके साथ यह baby girl भी है यहां पर इसको हम शामिल कर देंगे जम्मा में सब्सक्राइब इस चिल्डरन आर नॉटी यह बच्चे शरार्थी है इस चिल्डरन आर नॉटी यह बच्चे शरार्थी हैं सिवाए इस बच्ची के ठीक है इस बच्ची के इलावा यह दो बच्चे शरार्थी हैं आप यूँ भी इसको कह सकते हैं तो यह बिसाइट का मतलब यह हो गया ठीक इस बिसाइट का मतलब हो गया इलावा और दूसरे बिसाइट का मतलब हो गया के साथ आप यहाँ आई गो टू स्कूल एवरी डिल बिसाइट संडे मतलब इत्वार के इलावा मैं रोज स्कूल जाती हूँ या जाता हूँ तो फ्रेंड्स यह तो हो गया बिसाइट का मतलब कि बिसाइट और बिसाइट्स में फर्क क्या है तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिएगा साथ ही शेयर कर दें और कर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल सब्क्राइब कर दें को कि गुड़ बाद गॉड़ ब्लेस यूँ